आज हम बनाएँगे गाँव स्टाइल देसी टमाटर आलू की सब्ज़ी, जिसे हमने बॉल करके आलू ले लिए। बॉल किए हुए आलू की सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। यहाँ पे ऑयल लगा के हमने तड़का लगा दिया प्याज का। हरी मिर्च तड़के में ऐड कर दिए। टमाटर करेंगे। गैस को ऑन दोबारा कर लेंगे, जिससे हमारा तड़के वाला प्याज भुन जाए बढ़िया से। इसे हम एक दो मिनट तक फ्राई करके भूनेंगे, सुनहरा हल्का होने तक। भुन के तैयार है हमारा तड़के वाला प्याज। अब इसमें ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, नमक थोड़ा सा। बढ़िया से इसे मसाले को चलाएँगे एक दो मिनट तक। इसमें पानी अभी ऐड नहीं करेंगे। पानी ऐड करने से मसाला अच्छा नहीं बनता है। इसे हम भूनेंगे बढ़िया करके। फिर इसमें हम आलू ऐड करेंगे ऊपर से। यहाँ पे हमने गरम मसाला ऐड कर दिया है। अभी हमारा भुन के तैयार है मसाला। पानी ऐड कर देते हैं तो जल्दी भुनता नहीं है। इससे हमारा आलू ऊपर आ गया, भुन भी गया, अच्छे से टमाटर भी मैश कर दिए हमने इसमें। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आया है मसाले में। इसमें ऐड कर देंगे हम आलू ऊपर से। आलू को थोड़ा थोड़ा हाथ से मैश करके करेंगे, जिससे ज़्यादा बड़े पीस ना हो। बॉल किए हुए आलू टमाटर बनाते हैं तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इसमें हमने आलू ऐड कर दिए हैं। अब इसे हम एक दो मिनट तक चलाएँगे, मसाले में फ्राई करेंगे बढ़िया करके। थोड़े और आलू ऐड कर दिया, पानी ऐड करेंगे। अब इसे पकाएँगे दो तीन मिनट तक, जिससे अच्छे से इसमें मसाला हो जाए पूरे में मिक्स। ऊपर से हम नमक थोड़ा और ऐड करेंगे, तब थोड़ा सा ऐड किया था फ्लेवर के लिए। यहाँ पे हमने नमक ऐड कर दिया है। इसे अच्छे से चलाते रहेंगे जिससे सब्ज़ी तैयार हो जाए। ये देखिए हमारी तैयार है बन के सब्ज़ी टमाटर आलू की। यहाँ पे हमने धनिया ऊपर से ऐड कर दिया है। अब इसे एक डोंगे में सर्व करके रख देंगे बढ़िया से ढक के।
अब हम राइस बनाएँगे। यहाँ पे हमने ले लिए हैं चावल एक बॉल में। अब इसे धुल के हमने बनने रख दिए हैं। खुले बनाएँगे जिससे हमारे अच्छे से बने एक ही एक चावल। आप देख सकते हैं बन के तैयार हो गए हैं। अब यहाँ पे हम इसे ढाँक के रख देंगे, चपातियाँ बनाएँगे। यहाँ पे हमने आटा लगा के लोई से हमने बेल के रख ली है चपाती को। अब सेकेंगे हम इसे इधर उधर पलट के, जिससे अच्छी सी चपाती तैयार हो हमारी, ज़्यादा खरी ना सके। फिर एक चपाती और बेलेंगे, फिर इसे भी सेक के तैयार करके चपातियाँ रख लेंगे हम एक बॉल में। बढ़िया से सेक के रख ली हैं सारी चपातियों को। आप देख सकते हैं तैयार है हमारी चपातियाँ। अब यहाँ पे हम थाली में सर्व करेंगे जो हमने सब्ज़ी तैयार की थी आलू टमाटर वाली, चुकंदर सैलेड में, हरी मिर्च, छाछ मसाले वाला और इसमें राइस और चपातियाँ तैयार है हमारी आज की थाली। आप लोगों को कैसी लगी कमेंट में लिख के ज़रूर बताएँ और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। कल फिर।